सो हेलो एवरीवन, आज Children's Day है और Children's Day जब भी मनाया जाता है तो हमारे माइंड में बच्चे आते हैं। बच्चे स्कूल के हों या बच्चे अभी स्कूल ना जा रहे हों या बच्चे कॉलेज में भी पहुँच गए, बिकॉज पेरेंट के लिए तो सारे बच्चे ही होते हैं। तो अगर आप इस Children's Day पे सोचते हैं कि आपके बच्चों का फ्यूचर कैसे सिक्योर हो, आपके बच्चे की पढ़ाई कैसे अनइंटरप्टेड चलती रहे, वो जो उनके जो भी जिस कॉलेज में वो पढ़ना चाहते हैं, जिस ड्रीम कॉलेज में वो जाना चाहते हैं, अनफॉर्चुनेटली अगर वो कोई एंट्रेंस में रह जाते हैं फिर भी आप एक अच्छा कॉलेज उनके लिए चाहते हो इंडिया में, बिकॉज यहाँ तो एंट्रेंस होता है या फिर बहुत महँगी फीस वाली है, या फिर अगर आप उसे फॉरेन में एजुकेशन के लिए भेजना चाहते हो जहाँ पे अगर स्कॉलरशिप नहीं मिला तो बहुत महँगी फीस है, तो वो सारी ड्रीम आपकी फुलफिल हो पाए बिकॉज बच्चे की ड्रीम आपकी ड्रीम है। तो उसके लिए आपको अभी से child plan policies, child plan के लिए Investment, चाहे वो mutualfund हो, कोई भी Investment आपको करना होगा Strategy बना के। इसमें कुछ कुछ चीज़ें बहुत ध्यान देने वाली हैं जिसको मैं इस वीडियो में फोकस करने वाला हूं, क्योंकि ये हमारा जो कैलकुलेशन है ना वो सारी फेल हो जाते हैं एजुकेशन में। अगर आप आई आई एम्स देखो, आप आई आई टीज़ देखो जो टॉप के इंडिया के कॉलेजेस हैं, या कोई भी टॉप का बी कॉलेज, बिजनेस स्कूल, वहाँ पे फीस का जो ग्रोथ है नॉर्मल इन्फ्लेशन से वो कई गुना ज़्यादा है, कई गुना ज़्यादा। अगर आप सोचते हो ना, जैसे कई बार हम सोचते हैं कि यार आ, हमारा आ, जो रेट ऑफ रिटर्न है वो इन्फ्लेशन को बीट करना चाहिए, और इन्फ्लेशन कितना भी हम कैलकुलेट करते हैं सेवन एट परसेंट से ज़्यादा नहीं दिमाग जाता, बट एजुकेशन में आप इन्फ्लेशन को दस से बीस परसेंट भी रख सकते हैं। कोई नॉर्मल से नॉर्मल स्कूल भी है उसका इन्फ्लेशन भी दस परसेंट तो होता ही है, दस परसेंट वो भी कंपाउंडिंग रेट से, हर साल दस परसेंट। तो आप अगर कैलकुलेट करते हैं कि आपका बच्चा इस टाइम पाँच साल का है, दस साल का है, यू नो एक साल दो साल, और उसको अगर वो सेवेंटीन ईयर्स का होगा, सिक्सटीन ईयर्स का होगा, तो वो टेंथ में होगा, ग्यारहवीं में होगा, बारहवीं में होगा, इस तरह से। उसके बाद वो कॉलेज जाएगा जब वो एटीन ईयर्स का होगा, उसके बाद या सेवनटीन का होगा, उसके बाद वो कॉलेज के बाद हायर स्टडी करना चाहता है तो उसको क्या खर्चा लगेगा, वो कैलकुलेशन आपको ऐसे करना चाहिए कि मिनिमम दस परसेंट, हायर साइड अगर आप सेफ खेलना चाहते हो तो पंद्रह परसेंट का कंपाउंडिंग ग्रोथ रेट फीस में आप मान के चलिए। प्रेजेंट आप फीस निकाल लीजिए और पंद्रह परसेंट का कंपाउंडिंग ग्रोथ उस पर लगाइए और वो उस बच्चे की फीस होगी उसके टाइम पे। उसको ध्यान में रख के, उसको गोल बना के, उसको ऑब्जेक्टिव बना के आपको अपनी प्लानिंग स्टार्ट करनी है। अब उसके लिए आपने गोल डिसाइड कर लिया, कोई भी अच्छा कॉलेज जो आपके लगता है, मे बी नो बच्चा तो आजकल अपने हिसाब से करेगा, लेकिन फिर भी अब अगर वो बहुत ज़्यादा यू नो अभी छोटा है तो आप अपने हिसाब से प्लानिंग कर सकते हैं, depending on the ideal situation. थोड़ा बहुत चेंजेस जो depending on the choice and the you know talent of the kid, वो आप फ्यूचर में उसको चेंज कर सकते हो, लेकिन गोल जो मॉनेटरी गोल है वो तो आपको पहले बनाना पड़ेगा।
मॉनेटरी गोल आपका डिसाइड हो गया, उसके बाद उसके लिए आपको क्या Investment Strategy बनानी होगी, इसके लिए बहुत सारे वीडियोस बना रखे हैं मैंने कि कितने परसेंट पे, और बहुत सारे टूल्स भी अवेलेबल हैं कि कितने परसेंट पे अगर आप ग्रो कराएं पैसे तो वो आपको इतने साल बाद इतना देगा, इतने साल बाद इतना देगा। सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान है, सिस्टमेटिक Investment प्लान है, और आप अपने डाइवर्सिफाई पोर्टफोलियो बना सकते हो depending on your risk, depending on your tolerance, depending on your capacity, appetite. ये सारी चीज़ों को देख के आप अपना एक गोल बना सकते हैं और उस गोल को आप धीरे-धीरे करके अचीव कर सकते हैं। अब आपको ये देखना है कि हाँ, आपको टैक्स बेनिफिट भी चाहिए। टैक्स बेनिफिट वाले जितने भी प्लान होते हैं उसमें थोड़ा रिटर्न कम होता है। इन सब के लिए भी बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल हैं मेरे ही यूट्यूब पे और आप वैसे भी एक्सप्लोर कर सकते हो। लेकिन इस Children's Day पे बढ़िया गिफ्ट अपने बच्चे के लिए यही होगा कि उसके फ्यूचर के लिए आप अभी से प्लान करिए, और अगर आप प्लान करते हैं उसके फ्यूचर के लिए तो नेचुरली वो एक अच्छा लाइफ लीड करेगा जो आपके लिए भी कंफर्टेबल होगा और आप पे वो बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल बर्डन नहीं होगा। अननेसेसरी उसे एजुकेशन लोन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जो ज़्यादातर लोग लेके करते हैं, जो बाद में बहुत दिक्कत हो जाता है क्योंकि उसका इंटरेस्ट एकुमुलेट होता रहता है। हमें लगता है हल्का, लेकिन वो हैवी हो जाता है आगे चल के। So it was my suggestion. Thank you very much. Bye bye, take care.